Good morning students, welcome to SHREE B.L. MEMORIAL ACADEMY online classes. आज हम क्लास सेकंड का Computer का चैप्टर नंबर थर्ड पढ़ेंगे और चैप्टर का नाम क्या है? कंपोनेंट्स ऑफ Computer. और हमारा पेज नंबर है ट्वेंटी थ्री। कौन सा पेज नंबर है? ट्वेंटी थ्री। और चैप्टर का नाम है कंपोनेंट्स ऑफ Computer. कंपोनेंट्स का मतलब क्या होता है? Computer के पार्ट्स। आज हम Computer के पार्ट्स के बारे में पढ़ेंगे। There are many components in a computer. Computer में कितने होते हैं, कितने पार्ट्स होते हैं? बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, ठीक है। Computer में बहुत सारे पार्ट्स होते हैं। Each part of a computer does different task. और Computer का प्रत्येक पार्ट यानी कि Computer का जो भी पार्ट होता है वो क्या करता है? अलग अलग टास्क करता है, यानी कि वो अलग अलग काम करता है। Some of them take information and other give out the result. कुछ पार्ट्स होते हैं जो क्या करते हैं? इंफॉर्मेशन को लेते हैं और अदर पार्ट है वो क्या करते हैं? हमें रिजल्ट देते हैं। There are mainly three types of devices. तो यानी कि कितने प्रकार की डिवाइस होती है? तीन प्रकार की मेन डिवाइस होती है। कौन कौन सी होती है? देखिए, इनपुट डिवाइसेस, प्रोसेसिंग डिवाइसेस और आउटपुट डिवाइसेस। तो आज हम सबसे पहले किसके बारे में पढ़ेंगे? इनपुट डिवाइसेस के बारे में पढ़ेंगे। We give instruction to a computer. Input device जो होती है वो क्या करती है? Computer को इंस्ट्रक्शन देती है, यानी कि Computer को काम देती है कि उसे कौन सा वर्क करना है। The hardware devices which help us to enter enter input into the computer are known as input devices. यानी कि Computer की वो हार्डवेयर डिवाइसेस जो Computer को वर्क देती है कि Computer को कौन सा वर्क करना है। तो हम जो Computer को जो वर्क देते हैं वो जिन डिवाइसेस के द्वारा देते हैं उन डिवाइस को क्या कहते हैं हम? Computer के इनपुट डिवाइसेस कहते हैं। Look at some input devices given below. अब आपको क्या करना है, नीचे कुछ इनपुट डिवाइसेस के बारे में दिया गया है, तो आज हम उन उन डिवाइसेस के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले mouse. This is a pointing device. इसे हम क्या कहते हैं? इसे हमें पॉइंटिंग डिवाइस भी कहते हैं। It helps to draw, paint and play games. इसके द्वारा हम क्या कर सकते हैं? Computer पर ड्रॉ कर सकते हैं, पेंट यानी कि कलर कर सकते हैं और गेम भी खेल सकते हैं। It is use to move the mouse pointer on the screen. इसके द्वारा हम क्या कहते हैं? Computer पर जो स्क्रीन पर जो पॉइंटर होता है उसको हम क्या कर सकते हैं? मूव कर सकते हैं, ठीक है। फिर हमारा नेक्स्ट इनपुट डिवाइस कौन सी है? Keyboard. This is a keyboard. ये क्या है? देखिए आपको पास में देखो आपको एक कीबोर्ड दिखाई दे रहा है। This is a keyboard. It is use to type letters and numbers. ये क्या काम आता है? ये कुछ भी टाइप करने के काम आता है, जैसे भी कोई भी लेटर हो चाहे नंबर हो। लेटर क्या होता है? यानी कि अल्फ़ाबेट ए बी सी डी जो भी होती है वो लेटर, या फिर नंबर होता है जैसे वन टू थ्री फोर। तो हम जैसे कि कोई लेटर टाइप करना है या हमें कोई नंबर टाइप करना है तो उसमें ये काम आता है। It has small button called keys. इसमें कुछ छोटे छोटे बटन्स होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं? कीज भी कहते हैं, ठीक है। अब आपको क्या करना है? पेपर को टर्न करना है।
पेपर को टर्न करने के बाद में देखो आपको नेक्स्ट पॉइंट कौन सा, scanner. This is a scanner. आपको देखो पास में एक स्कैनर दिखाई दे रहा है। This is a scanner, it is use to scan image and send them into the computer. आपको देखो पास में स्कैनर दिखाई दे रहा है, वो क्या काम करता है, जैसे हमारे पास कोई भी पिक्चर वगैरह होती है, जो भी इमेज होती है, वो इमेज को क्या करता है, स्कैन करता है और फिर किसको इनपुट करता है, वो Computer को इनपुट करता है, यानी Computer को भेज देता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट वेब कैम। और web cam camera is a digital camera. ये क्या होता है, एक डिजिटल कैमरा होता है। It is it is connected to a computer, और ये Computer से कनेक्ट होता है, ये Computer से जुड़ा हुआ होता है। It send live pictures from current location to another location. ये क्या करता है, Computer को कोई भी जैसे करंट पिक्चर यानी कि जो उस समय जो भी पिक्चर्स होती है हमारे पास में, या फिर उस समय जो भी वर्क हो रहा है, उस पिक्चर को क्या करता है, Computer को सेंड कर सकता है, ठीक है। एक Computer से दूसरे Computer यानी कि करंट लोकेशन यानी कि अभी की यहाँ की लोकेशन को और अदर कोई लोकेशन को भी क्या करता है, कवर करके Computer को सेंड करता है। इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं वेब कैम कहते हैं। अब नेक्स्ट हम पढ़ेंगे माइक्रोफोन। क्या पढ़ेंगे, microphone. This is a microphone. अब देखो साइड में आपको क्या दिखाई दे रहा है, एक माइक्रोफोन दिखाई दे रहा है। It is a recording device. इसे हम क्या कहते हैं, इसे रिकॉर्डिंग डिवाइस भी कहते हैं, यानी कि ये क्या करता है, किसी भी चीज़ को, आवाज़ को क्या करता है, रिकॉर्ड कर लेता है। इसे हम, इसलिए हम इसे रिकॉर्डिंग डिवाइस भी कहते हैं। It is use to record voice in the computer. ये क्या करता है, कोई भी आवाज़ को क्या करता है, रिकॉर्ड कर लेता है और फिर इसको किसको सेंड करता है, Computer को सेंड कर देता है, ठीक है। यानी कि आज हमने जो पढ़ी, जो जिन डिवाइसेस के बारे में पढ़ा, वो डिवाइसेस क्या कहलाती है, वो डिवाइसेस क्या कहलाती है, इनपुट डिवाइसेस कहलाती है, क्योंकि वो क्या काम आते हैं, वो Computer को इन्फॉर्मेशन देती है कि Computer को कौन सा वर्क करना है, ठीक है। यानी कि जो डिवाइसेस Computer को वर्क सौंपती है, Computer को इन्फॉर्मेशन देती है, उन डिवाइसेस को हम क्या कहते हैं, Computer की इनपुट डिवाइसेस कहते हैं। तो नेक्स्ट क्लास में हम क्या पढ़ेंगे, Computer की प्रोसेसिंग डिवाइस के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि Computer को इनपुट देने के बाद में जो भी डिवाइस जो वर्क करती है उन डिवाइस को क्या कहते हैं, प्रोसेसिंग डिवाइस कहते हैं। तो प्रोसेसिंग डिवाइस के बारे में हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। आपको यहाँ तक का चैप्टर क्या करना है, वापस से पढ़ना है, समझना है और पिक्चर को अपनी कॉपी में ड्रॉ भी करना है। Okay, thank you.